सभी मित्रों का स्वागत करता हूं। ncert कक्षा 10 विज्ञान के नोट्स को लेकर विस्तृत बात करेंगे। नोट्स की हम जब भी बात करते हैं तो विद्यार्थी का पहला प्रश्न यही रहता है कि सर इन नोट्स में से कितने प्रश्न एग्जाम में आएंगे। तो मैं आपको पूरे दावे के साथ में कह सकता हूं कि आपके एग्जाम में 100% प्रश्न जो है ना यहीं से मिलेंगे आप, और 100% स्कोर बना पाओगे अगर इन नोट्स को आप अच्छे से तैयार कर लेते हो तो। ये तो अभी आपके नोट्स की क्वालिटी बताएगी, लेकिन चलिए हम देखते हैं सबसे पहले तो इन नोट्स को आपको मैं आपको पहले जो पहला चैप्टर है वो बता रहा हूँ आपको। पहला चैप्टर आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, इसका जो नाम जो है ना वो है रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण। तो ये रासायनिक अभिक्रिया और समीकरण जो नाम है ना, इनको हाथों हाथ हमने आपको यहाँ समझा दिया। देखो रासायनिक अभिक्रिया और समीकरण है ना, तो हमने रासायनिक अभिक्रिया की पहले परिभाषा दी और इसके बाद में रासायनिक समीकरण की परिभाषा देंगे, और परिभाषा में हमने हर एक शब्द को समझाने का यहाँ प्रयास किया है। भाई ऐसी क्रिया जिसमें दो या दो से अधिक पदार्थ, अगर कोई पदार्थ का अर्थ नहीं समझ पाए तो अभिकारक, अभिकारक का नहीं समझ पाए तो पदार्थ आपस में क्रिया करके नया पदार्थ, नया पदार्थ मान लो नहीं समझ पा रहा है तो हमने उत्पाद भी कोष्टक में लिख दिया। इसी इस क्रिया को हम क्या बोल रहे थे, रासायनिक अभिक्रिया बोल रहे थे। और हाथों हाथ उसका नीचे क्या दे दिया, उदाहरण भी दे दिया, ताकि बच्चे को समझने में किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आए। फिर इसके बाद में हमने बताया भी रासायनिक अभिक्रिया अगर हुई है तो उसमें क्या क्या चीज़ हो सकती है। रासायनिक अभिक्रिया हुई हो तो उसकी अवस्था में परिवर्तन हो सकता है, जैसे कि कोई ठोस है तो गे ठोस से द्रव में आ सकता है, द्रव गैस में, गैस ऐसे आपस में चेंज हो सकते हैं। रंग में परिवर्तन हो सकता है और उसके मतलब गैस का उत्सर्जन हो सकता है। अब उत्सर्जन और निकास हमने दो शब्द साथ में दे दिए ताकि बच्चा समझने में उसको थोड़ी आसानी रहे। दूसरा तापमान में परिवर्तन हो सकता है, तापमान में परिवर्तन मतलब गर्म हो सकता है, ठंडा हो सकता है। इसके बाद में हमने अभिकारक क्या होते हैं, उत्पाद क्या होते हैं, इनको बारीकी से समझाया। देखो जैसे कि अभिकारक और उत्पाद क्या होते हैं, इनकी परिभाषा क्या यहाँ पे लिख दी हमने। और जैसे ये अभिकारक का हमने एरो डायग्राम बना के समझा दिया था कि विद्यार्थी को किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आए। अगली जो देखेंगे हम इसमें यही टॉपिक जो शब्द काम में आ रहे थे। देखो अभिकारक क्या होता है, तो हमने अभिकारक के बारे में समझा दिया, जो भाग लेता है मतलब रासायनिक अभिक्रिया होती है उसमें क्या करता है, जो भाग लेता है। और फिर हमने समझा दिया भाई उत्पाद क्या होता है, तो जो रासायनिक अभिक्रिया पूरी होने पर प्राप्त होता है उसे उत्पाद, मतलब जितना हमने शॉर्ट करने ncert की जो बुक है ना उसका शॉर्ट निचोड़ निकालना जो था ना वो हमने निकाल लिया। इससे शॉर्ट अब आप कोई भी टीचर नहीं कर पाएगा इसको। अगला जो पेज है, मैं अगला पेज आपको बताता हूँ। देखो रासायनिक समीकरण की, जैसे हमारा चैप्टर का नाम भी था रासायनिक समीकरण, तो रासायनिक समीकरण का मैंने हाथों हाथ आपको क्या दे दिया, रासायनिक समीकरण है। रासायनिक समीकरण का मैंने आपको ये संक्षिप्त रूप बता दिया और इसका ये तुरंत क्या बता दिया, इसके उदाहरण दे दिए नीचे। ये आपने रासायनिक समीकरण हो गई। इसमें जो अपना टॉपिक आता है रासायनिक अभिक्रिया को संतुलित करना, ncert किताब उठा के देखना आप, आप खुद देखोगे और आपको लगेगा कि उसी किताब में मतलब ये अभिक्रिया को जो संतुलित करने का तरीका है ना काफ़ी जटिल तरीके से समझा रखा है। लेकिन हमने क्या किया, इसको बहुत ही सरल रूप दे दिया। अभी आप देखो इसमें हमने क्या लिखा, रासायनिक अभिक्रिया को संतुलित करना। रासायनिक अभिक्रिया के पहले और उसके बाद प्रत्येक तत्व में परमाणु की संख्या समान रहनी चाहिए। परमाणु की संख्या का मतलब क्या हुआ, जैसे ये जिंक है और ये, ये क्या अपना दो हाइड्रोजन है, एक सल्फर है, चार ऑक्सीजन है। तो अब ये जो है ना ये अभिकारक है, मतलब ये अभिक्रिया अभी हुई नहीं है। अभिकारक आपस में मिलकर क्या करेंगे, क्रिया करेंगे और ये क्या बनाएंगे, उत्पाद बनाएंगे। अब ये उत्पाद बनाएंगे, देखो यहाँ पर एक जिंक है तो यहाँ पर भी एक जिंक है, यहाँ पर दो हाइड्रोजन है तो यहाँ पर भी दो हाइड्रोजन है, एक सल्फर है, एक सल्फर है, चार ऑक्सीजन है, चार ऑक्सीजन है। तो इस ऐसे इनको बोलते हैं परमाणु। मतलब कि इसी इस अभिक्रिया में अगर मैं आपसे पूछूं कि कितने परमाणु है तो आप बता दोगे कि इसमें एक तो जिंक है, दो हाइड्रोजन है और एक सल्फर है और चार ऑक्सीजन है। तो इनको बोलते हैं हम क्या बोलते हैं, परमाणु। परमाणु की संख्या क्या रहनी चाहिए, समान। समान का मतलब हुआ जिधर इतने परमाणु है इधर परमाणु इतने ही परमाणु होने चाहिए। तो ये ये हमने बताया। फिर हमने इसको देखो जो ये वाला पॉइंट पे डाल दिया हमने, जो असंतुलित समीकरण होते हैं ना, इनको हम क्या बोलते हैं, कंगाली बोलते हैं, कंगाली समीकरण भी बोलते हैं। और इनको क्या कर सकते हैं हम, संतुलित कर सकते हैं। अब संतुलित करेंगे तो क्या आ जाएगा देखना आगे। फिर हमने इसको संतुलित करने के लिए एक हिट एंड ट्रायल विधि जो आती है ना, ये हिट एंड ट्रायल विधि के बारे में भी जिक्र किया है हमने इसमें। ncert में अलग से कोई इसका जिक्र नहीं कर रखा, लेकिन हमने क्या है कि इसका जिक्र कर दिया है। ncert जैसे कि फिर हमने एक अलग ही हेडिंग बना दिया है कि हिट एंड ट्रायल विधि क्या होती है। तो फिर हिट एंड ट्रायल विधि को जितना हम शॉर्ट में समझा सकते थे, शॉर्ट में और बच्चों को समझ में आए वो हमने समझा दिया। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे इसमें कि पहले तो हमने जो पूर्णांक संख्या के बारे में बताया, फिर हमने क्या किया कि उदाहरण लिया ये, और उदाहरण ये किताब वाले ncert वाला ही हमने लिया है। इसके चारों तरफ हमने बॉक्स बना दिया। बॉक्स बनाते ही हम क्या करेंगे फिर ये परमाणु की सूची तैयार कर लेंगे। सूची तैयार करने का मतलब ये होता है कि इधर कौन कौन से परमाणु है, जैसे कि इधर अपने पास आयरन है, दो हाइड्रोजन है, एक ऑक्सीजन है, तो ये हमने इनकी सूची तैयार कर ली। जैसे ये सूची तैयार करेंगे इसके बाद में देख हमारे सूची तैयार करने से क्या होगा, देखो सूची तैयार करने से ये होगा कि हमें परमाणु की संख्या पता चल जाएगी, भाई इधर अभिकारक में परमाणु की संख्या कितनी है और उत्पाद में परमाणु की संख्या कितनी है। अब ये पता चलने के बाद हम क्या करेंगे, जो सबसे अधिक परमाणु है, मतलब जैसे कि इसमें हम देखेंगे कि तो हमें पता चलेगा कि इसमें सबसे ज़्यादा बार परमाणु कौन आ रहा है, चार। यहाँ पर देखो आप ये क्या लिख रखा है इसमें कि सबसे अधिक परमाणु वाले यौगिक को पहले संतुलित करेंगे। तो हमने देखा देखा कि इसमें क्या है कि हमारे पास जो ऊपर वाले में ऑक्सीजन ज़्यादा बार आ रहा था, चार बार आ रहा था, तो हमने ऑक्सीजन पर नज़र रखी और उसको हमने क्या करा, संतुलित करने का प्रयास किया। तो इनमें हमने ऑक्सीजन को संतुलित किया, फिर जो ज़्यादा परमाणु थे उनको संतुलित किया। मतलब इसमें ये सिस्टम ये रहता है कि जो परमाणु ज़्यादा है ना, सबसे पहले उसको संतुलित करो, ये कहना चाहता हूँ मैं शॉर्ट में। फिर अगला जो देखोगे आप, अगला इसमें देखोगे तो जो कम, सबसे कम संख्या में है उसको लास्ट में संतुलित कर दो। इसके बाद में क्या करोगे कि दोनों तरफ परमाणु की संख्या बराबर हो जाएगी। अब देख लो यहाँ पर जैसे कि ये अभिक्रिया है तो इसमें दोनों तरफ परमाणु की संख्या आप गिन सकते हो बराबर है। कैसे बराबर है, जैसे कि इधर देखो आप, यहाँ आयरन कितना है तीन, तो आयरन कितना है इधर तीन, इधर ऑक्सीजन कितना है चार ऑक्सीजन है तो इधर चार ऑक्सीजन है, इधर हाइड्रोजन कितना है, इधर हाइड्रोजन टोटल है अपने आठ हाइड्रोजन, तो इधर भी आठ हाइड्रोजन आ जाएंगे। तो ये अभिक्रिया क्या हो गई अपने संतुलित हो गई। अब संतुलित होने के बाद भी एक अगला चरण जो होता है ना, ये बहुत कम टीचर बताते हैं, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें जो होता है ना, इसमें क्या आ जाएगा कि भौतिक अवस्थाओं को संकेत के रूप में लिखना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आपने ये नहीं लिखा आपके नंबर कटने के चांस बहुत ज़्यादा रहेंगे। भौतिक अवस्थाओं को संकेत के रूप में लिखना, जैसे कि जो अभिकारक है आपके, जो उत्पाद है, उनकी भौतिक अवस्थाओं को, अब भौतिक अवस्थाएँ कितनी हो सकती हैं, तीन तो मेन होती है अपनी, कौन सी, ठोस, द्रव, गैस। एक जलीय अवस्था जिसको एक्वस बोलते हैं, ध्यान रखना। बहुत सारे विद्यार्थी मुझे कमेंट करते हैं, पूछते हैं सर कि एक्यू का मतलब क्या होता है, तो मैं उनको बताता हूँ एक्यू का मतलब एक्वस होता है इंग्लिश में, ठीक है, हिंदी में बोलते हैं उसको जलीय। तो ये हमने समझा दिया, और, और भी हमने अन्य उदाहरण बता रखे कि इनको संतुलित करने पर ये अभिक्रिया आ जाएगी। फिर हमने अभिक्रिया के प्रकार समझाइए, आप देखिए इसमें कितना बारीकी समझाया हमने कि पहले तो अभिक्रिया के प्रकार, भाई अभिक्रिया जो रासायनिक अभिक्रिया होती है वो कितने प्रकार की होती है, तो रासायनिक अभिक्रिया तो बहुत सारे प्रकार की होती है, अनेक प्रकार की होती है, ये भी आप जानते हो। लेकिन जो आपकी ncert के बुक में जो प्रकार है ना, वो प्रकार को हमने समझाया है यहाँ पर। अब किताब में तो एक एक नाम लिख रखा है, जो ncert की अपनी बुक है उसमें कितने एक एक नाम लिख रखा है, लेकिन हमने संयोजन अभिक्रिया को और क्या कहते हैं, योगात्मक अभिक्रिया, और इसको क्या कहते हैं, संयुग्मन अभिक्रिया। तो सारे नाम इसमें डाल दिए ताकि एग्जाम में किसी मतलब कोई से भी नाम से ये आ गई ना तो बच्चा कंफ्यूज नहीं होगा इसमें। दूसरा ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, फिर वियोजन, वियोजन का हमने साथ के साथ ही लिख दिया कि अपघटन। वियोजन का वैसे तो मतलब होता है टूटना, लेकिन अपघटन का मतलब भी टूटना होता है। फिर इसके तीन प्रकार होते हैं, हमने हाथों हाथ लिख दिया कि तीन प्रकार होते हैं। कौन कौन से प्रकार होते हैं, जैसे ऊष्मीय वियोजन, तापीय वियोजन, प्रकाशीय वियोजन। तो और ये वियोजन जो होते हैं ना, इनके लिख दिया हमने। फिर हमने ऊष्माशोषी, विस्थापन, द्विविस्थापन, उपचयन, उसकी कोष्ठक में लिख दिया कि हमने उपचयन को हम ऑक्सीकरण भी बोलते हैं, और अपचयन और रेडॉक्स अभिक्रिया, जिसमें उपचयन और दोनों साथ में होती है। कभी कभी तो एग्जाम में इतना सिंपल प्रश्न भी आ जाता है कि रेडॉक्स अभिक्रिया क्या होती है, तो ऐसी अभिक्रिया इसमें उपचयन और अपचयन अभिक्रिया दोनों साथ साथ होती है, उन्हें हम क्या कहते हैं, रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। फिर हमने संयोजन अभिक्रिया को देखो कितनी बारीकी से समझाया। भाई संयोजन अभिक्रिया को जितनी हो सकती है ना उसकी शॉर्ट लैंग्वेज लिख दी इसमें। क्या लिखी ऐसी, मतलब इसमें क्या है कि मेन तो ये वाली लाइन आपकी इंपॉर्टेंट है यहाँ से, ऐसी अभिक्रिया जिसमें दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकर एकल या एक ही, अब एकल का मतलब मान लो बहुत ही कमजोर बुद्धि का बालक है, अगर वो एकल का मतलब नहीं समझ पा रहा है तो एक ही कोष्टक में लिख दिया हमने। उत्पाद का निर्माण करते हुए संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। और इसका एरो डायग्राम भी हमने बनाया है। एरो डायग्राम में समझने में बहुत आसान रहती है, जैसे ये ए है, बी है, ये दो है एक नहीं है बताओ, और मिलकर कितने हो गए एक, तो इससे हम क्या कहेंगे, संयोजन अभिक्रिया कहेंगे। अब संयोजन अभिक्रिया के ये उदाहरण जो है ना, इनसे आपके एग्जाम में बाहर प्रश्न नहीं पूछा जाएगा। या तो आपको पूछ लेगा कोयले का दहन, तो कोयले का दहन मैंने यहाँ पे स्पष्ट समझा रखा, देखो कोयले का दहन ये ncert में नहीं लिख रखे, ये हमने हमारे दिमाग से ही इनको सेट किया था कि क्या क्या उसके उदाहरण बन सकते हैं। ये भी है उदाहरण, और ये जल का निर्माण वाला उदाहरण है, और सल्फर का दहन वाला उदाहरण है। तो ये हमारे पहले चैप्टर के, अब दूसरे चैप्टर के मैं बता रहा हूँ, और इनका पूरी ऑल मतलब ऑल ओवर जो पीडीएफ है ना, वो भी मैं अभी आपको उसका भी रिव्यू बताऊंगा। ये हमने केवल डेमो के लिए बता रहे हैं आपको कि ऐसा है। अब ये अम्ल क्षारक और लवण वाले, ये भी बहुत अच्छा चैप्टर है, और इसको बहुत ही हमने पूरे मतलब कलरफुल नोट्स बनाए हैं। देखो कितने मतलब अलग अलग कलर से हमने बना रखे हैं, अलग अलग कलर के पेन यूज किए इसमें, ताकि बच्चे को समझने में किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आए।
तो इसमें भी आप देखोगे तो हमने ट्रिक भी, ट्रिक का भी समावेश किया है। जैसे कि अब अम्ल है, इसको एसिड बोलते हैं इंग्लिश में, एसिड लेटिन भाषा का शब्द बना हुआ है। अब लेसिड ले, लेटिन लेटिन भाषा के कौन से शब्द से बना हुआ है? तो एसिड से बना हुआ है, जिसका अर्थ क्या होता है? हाथों हाथ बता दिया, खट्टा होता है। और इसके गुण क्या क्या होते थे? स्वाद में खट्टा होता है, नीले लिटमस को लाल कर देता है। बहुत सारे बच्चे एग्जाम में क्या होता है, कंफ्यूज हो जाते हैं कि लाल को नीला कौन करता है, नीला को लाल कौन करता है। हमने एक अनिल वाली ट्रिक बना दी, भाई अनिल याद रखो, अम्ल नीले को क्या करेगा, लाल करेगा। और एक ये थोड़ी अलग परिभाषा लिखी है हमने कि अम्ल वे पदार्थ होते हैं जो जलीय विलयन में हाइड्रोजन आयन देते हैं। फिर हमने क्या किया कि जो अम्ल थे उनके नाम और उनके सूत्र हाथों हाथ लिख लिख दिए। कभी कभी तो एग्जाम में एक नंबर का प्रश्न आता है कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का सूत्र क्या होता है या इसका प्रतीक क्या होता है, ऐसे प्रश्न भी पूछे गए एग्जाम में, तो डायरेक्ट बता दोगे आप इनको देखकर। अब फिर हमने कुछ प्राकृतिक अम्ल के बारे में बताया, भाई प्राकृतिक अम्ल किसमें क्या होता है, जैसे कि जो सिरका होता है उसमें कौन सा अम्ल होता है, तो एसिटिक अम्ल होता है। सिट्रिक अम्ल जो नींबू है, संतरा, इनमें होता है। टार्टिक अम्ल जो होता है इमली अंगूर में होता है। ऑक्जेलिक अम्ल टमाटर में होता है। फिर ऑक्जेलिक अम्ल का हमने यहाँ पे उपयोग भी बता दिया है, भाई अपने कपड़ों पर जो दाग लगता है उसको हटाने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं, ऑक्जेलिक अम्ल का उपयोग करते हैं। तो ये इस प्रकार हमने इनको तैयार कर लिया है नोट्स को। सारक के बारे में बताया, देखो सारक की उत्पत्ति किससे हुई, एल्किल लाइन से हुई है, और इसको क्या बोलते हैं, पौधे की राग, इसका अर्थ होता है। फिर इसका पूरा गुण समझाया हमने, और ये भी हमने एक्स्ट्रा चीज़ें दी। देखो ये भाई सारकों का उपयोग कहाँ होता है, ये इतना ncert में में इतना मतलब नहीं दे रखा है, उसमें क्रियाकलाप ज़्यादा दे रखे हैं, फिर भी हमने नोट्स में आपके काम की बात ज़्यादा डालने का प्रयास किया है। अब इसमें हमने समझाया कि पेट की अम्लता को दूर करने में दुर्बल क्षारकों का प्रयोग किया जाता है, और हाथों हाथ नीचे उसका उदाहरण दे दिया, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, जिसे आप मोम बोलते हैं शॉर्ट में, एम ओ एम, उसका भी हमने उदाहरण दे दिया और उसका हाथों हाथ सूत्र लिख दिया। मतलब कि इन नोट्स को आप पढ़ोगे ना तो आपको दूसरी जगह कहीं बुक वगैरह तलाशने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि हमने सारा कंटेंट इसी में दे दिया। मान लो कि आप पहले पढ़ते हैं मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, तो आप सोचते होंगे यार ये रासायनिक कंपाउंड है और इसका सूत्र क्या होता होगा, तो ये सूत्र दे दिया। इसको शॉर्ट में क्या बोलते थे, ये बोलते हैं, इसका उपयोग क्या है, तो पेट की अम्लता दूर करने में। देखो सारी चीज़ें यहाँ पे मिली कि नहीं मिली आपको। अगला हमने देखा है इनो जो होता है ना अपने इनो, टीवी पे बहुत सारा एड भी आता है इसका कि इनो काम शुरू करे छः सेकंड में। ये भी क्या है, एक दुर्बल क्षारक है, और इसमें क्या होता है, सोडियम बाइकार्बोनेट, सोडियम बाइकार्बोनेट सूत्र क्या होता है ये हमने बता दिया तुरंत। जब मधुमक्खी वगैरह किसी को डंक मार देती है तो उसका भी आप उपयोग कर सकते हो इनका, क्यों, क्योंकि जो मेथनोइक अम्ल छोड़ती है उसमें आप दुर्बल क्षार का प्रयोग कर सकते हो, तो आपके लिए कोई ज़्यादा मतलब वो मधुमक्खी नुकसान, वो मधुमक्खी का जो अम्ल होता है वो नुकसान नहीं पहुँचा पाएगा। तो इस प्रकार हमने समझाया। अब मिट्टी की अम्लता को दूर करने में ये चैप्टर नंबर तीसरा जो है भाई, मानव ने सर्वप्रथम कॉपर धातु का प्रयोग किया था। ये प्रश्न आपको मतलब किताबों में नहीं मिलेंगे, ये हमने हमारे मन से इनमें ऐड किया था कि आपको थोड़ा ज्ञान आपका व्यापक हो। फिर हमने इनके धातु के गुण लिखे, धातु के उदाहरण बता दिए।
ये इनके है। अब मैं अगला अगला चैप्टर बता देता हूँ आपको। वो कार्बन वाला चैप्टर है ना, लोगों को बहुत दिक्कत आती है उसमें। देखो संतृप्त और असंतृप्त कार्बनिक यौगिक में हमने जो इनको कितना बारीकी से समझाया, आप खुद सोचो एक बार। अभी मैं पूरी पीडीएफ बताऊंगा आपको, लेकिन डेमो बता रहा हूँ अभी। संतृप्त और असंतृप्त कार्बनिक यौगिक जो होते हैं ना, इनमें मैंने आपको बता रखा है संतृप्त कार्बनिक यौगिक क्यों, क्योंकि जो टॉपिक हमारे सामने आता है ना, उस टॉपिक का हम पूरा निचोड़ कर देते, मतलब उसका पोस्टमार्टम करके छोड़ देते टॉपिक को। अब देखो आप टॉपिक अपने सामने क्या आया, संतृप्त और असंतृप्त कार्बनिक यौगिक आया। अब इनको हमने एक एक नाम पकड़ा है इसका। सबसे पहले पकड़ा हमने संतृप्त संतृप्त को, तो संतृप्त कार्बनिक यौगिक। फिर हम पकड़ेंगे असंतृप्त को, तो असंतृप्त नीचे आएगा। अब हमने क्या किया कि इसमें संतृप्त कार्बनिक यौगिक क्या होते हैं उनकी परिभाषा दी। देखो ऐसे कार्बनिक यौगिक जिनमें कार्बन कार्बन के मध्य एकल, अब एकल को हमने और दूसरे शब्द में समझाने का प्रयास किया है, सिंगल बंद हो उन्हें संतृप्त यौगिक कहते हैं। अब संतृप्त यौगिक के हाथों हाथ उदाहरण दे दिए, मेथेन, एथेन, प्रोपेन, ताकि अब बच्चे को बताओ अब बच्चा किताब में क्या ढूंढेगा। अब इन नोट्स से बाहर प्रश्न कहाँ से जाएगा, आप खुद बताइए। फिर हमने हाथों हाथ क्या दे दिया इसका नीचे, असंतृप्त कार्बनिक यौगिक। असंतृप्त कार्बनिक यौगिक की परिभाषा दे दी भाई, जिसमें द्विबंध हो और त्रिबंध हो उनको हम क्या बोलेंगे, असंतृप्त कार्बनिक यौगिक बोलेंगे। असंतृप्त कार्बनिक यौगिक बोलेंगे उनको, जैसे कि एथीन है, प्रोपीन, ब्यूटीन, ये सब बता दिए हमने। फिर हमने देखो इनके नीचे इनका विस्तृत विवरण दिया, भाई संतृप्त कार्बनिक यौगिकों में एकल बंध होने के कारण यह अत्यधिक अभिक्रियाशील नहीं होते। अब मेरी बात सुनो, आप खुद सोचो, जिसमें एक बंदी है, ये बोल रहा है कि संतृप्त कार्बनिक यौगिक में एकल बंध होने के ये अत्यधिक क्रियाशील नहीं होते। जब एक बंदी इसमें है तो ये क्या कहाँ स्थायित्व ग्रहण करेंगे अपना, आराम से मौज कर रहे हैं, क्योंकि एक एकल ही बंद है। दिक्कत तो उसको आएगी इसमें डबल बॉन्ड है, ट्रिपल बॉन्ड है, क्योंकि इस बॉन्ड को तोड़ेंगे, इस बॉन्ड को तोड़ेंगे, तब जाके अपना अस्तित्व प्राप्त करेंगे, यानी मतलब अब संतुलन की अवस्था में आएंगे। तो ये भी बता दिया हमने। और अगला क्या बताया हमने, जबकि असंतृप्त यौगिक में द्वि अथवा त्रिबंध होने के कारण ये अधिक क्रियाशील होते हैं। कभी कभी ये प्रश्न सीधा एग्जाम में पूछा जाता है ऐसा कि संतृप्त और असंतृप्त यौगिकों में से कौन ज़्यादा क्रियाशील होता है। इसके बाद में हमने टेबल बना दी और टेबल में आप देख के समझ सकते हो उसमें। फिर हमने साइक्लोहेक्सेन की आपकी जो किताब में संरचना है इसलिए हमने बनानी बनानी बनाई हमने। और बाकी इनके छोटे मोटे जो असंतृप्त कार्बन यौगिक है उनके उदाहरण दिए, इनकी इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना बनाई है हमने, वो भी कलरफुल बनाई है। फिर IUPAC नामकरण जो एक एक नियम समझाया हमने बहुत बारीकी से। देखो इसमें मतलब कि इन नोट्स को बच्चा पढ़ लेगा ना तो उसको किसी किताब के हाथ लगाने की जरूरत ही नहीं रहेगी, इन नोट्स को अच्छे से याद कर लेगा। देखो एल्किन का नामकरण बता रखा हमने, कंप्लीट बता रखा है इसमें। सजातीय श्रेणी आपके जो ncert में टॉपिक है लास्ट वाला, वो टॉपिक किताब से पढ़ोगे तो आपको दस दिन में भी समझ में नहीं आएगा। आप पढ़ते रहो, भले दस दिन दस दिन पढ़ लो, बीस दिन पढ़ लो, तो भी आप कभी उसको न तो वो टॉपिक याद होगा, क्योंकि लैंग्वेज ही ऐसी लिख रखी है उसमें। लेकिन हमने इसको सरल करने की कोशिश की है। बस जो अपने समजातीय श्रेणी होती है ना, क्योंकि ऐसी श्रृंखला जिसमें कार्बन श्रृंखला में स्थित हाइड्रोजन को एक ही प्रकार का प्रकार्यात्मक समूह प्रतिस्थापित करे उसे कहते हैं। अब प्रकार्यात्मक समूह क्या होता है तो इसको भी हमने नीचे समझाया। देखो यहाँ पर कार्बन यौगिक के नामकरण की ये पद्धति है, कैसे कैसे इसमें मतलब नामकरण किए हैं, और ये पूरा कंप्लीट है।
ये वनस्पति, ये प्रतिस्थापन अभिक्रिया, ये उनके गुणधर्म आ गए। एक भी टॉपिक हमने मिस नहीं किया, छोटे से छोटा टॉपिक भी। अगला जो अब मैं आपको क्या है कि ऑल ओवर पीडीएफ थोड़े बायो के भी बता देता हूँ, बायो के और फिर फिजिक्स के बताऊँगा। पहले हम फिजिक्स के देख लेते हैं। चलो फिजिक्स का जो वो वाला चैप्टर है ना आपके प्रकाश का परावर्तन, बच्चे बोलते हैं सर वो हमारे समझ में कम आता थोड़ा, क्यों कम समझ में आता भैया, आप पढ़ते ढंग से नहीं होंगे। देखो हमने कितना इनको सचित्र वर्णन कर रहे हैं। प्रकाश का परावर्तन आपका टॉपिक है, इसको हमने आने वाली जाने वाली समझा दिया। इनका तो बहुत ही हमने बारीकी से चित्रण किया है, इनका तो चित्रण में काफ़ी समय लगा, लेकिन आप इनको बहुत अच्छे समझ पाओगे इनको। जैसे मैं आगे आपको चित्र बताता हूँ, इसमें हर एक चीज़ क्लियर, बहुत क्लियरिटी समझा रही है। देखो ध्रुव क्या होता है, पोल क्या होता है, पोल का हाथों हाथ चित्र दे दिया कि भाई ये इसका ध्रुव होता है, इसका पोल होता है, वक्रता केंद्र क्या होता है, वक्रता त्रिज्या क्या होती है, मुख्य अक्ष क्या होता है। इनको आप परिभाषा पढ़ोगे तो बहुत अच्छा लगेंगे आपको। और ये बहुत ही कलरफुल है, ये देखो आप कोले लेंस के बारे में ये एक एक चीज़ बना रखी है हमने इसमें। ये प्रतिबिंब कहाँ बनते हैं, वस्तु को कहाँ रखे, प्रतिबिंब कहाँ बनेंगे, इनको कितना बारीकी समझा दे। देखो बल्ब बना बना के बताया हमने भाई प्रकाश की किरण कहाँ से आएगी। और तो मैं तो ये सोच रहा हूँ ये नोट्स आपको बहुत अच्छे लगेंगे। और ये देखो दर्पण सूत्र को हमने थोड़ा कलरफुल किया है कि कलरफुल हमें याद ज़्यादा रहते हैं। ये देखो अब परावर्तन मतलब अपवर्तन जो है ना, प्रकाश का अपवर्तन हमें याद नहीं रहता, तो हमने सरल लैंग्वेज में प्रकाश की किरण है किस माध्यम से किस माध्यम में जा रही है, कैसे मुड़ी हुई दिखाई देगी, तो इनको बहुत बारीकी से बता दिया है हमने। ये ये जो उसका अपवर्तनांक वगैरह वाला पोर्शन है, ये लेंस, गोले लेंस क्या होता है, ये लेंस का दोनों का चित्र बता दिया था कि बच्चा कभी इसमें कंफ्यूज भी नहीं हो। और फिर लेंस वही वाला जो अपने परावर्तन वगैरह थे वो मतलब दर्पण के लिए थे, वही लेंस वाले आ गए इसमें। लेंस का भी वो सारा कंटेंट बता रखा जो लेंस में थे। ये आप देखना, इनको बहुत अच्छे लगेंगे नोट्स आप पढ़ोगे तो। समय अभाव के कारण हम इसको आपको पूरा भी नहीं बता पाएंगे। देखो ये हमने आपको थोड़ा उच्च स्तरीय ज्ञान भी दिया है इसमें विवर्तन के बारे में, कैसे विवर्तन होता है, कैसे मुड़ती है वो। अब मैं आपको बायो के नोट्स के थोड़ा रिव्यू बता देता हूँ। बायो का नोट्स जो है ना, बायो के नोट्स को हमने बहुत कोशिश की है कि ये अपने बायो के नोट्स थे और ये हमारी ऑल ऑफ जो पीडीएफ है ना ये है। अब इसमें चित्र वगैरह सब समझा रखे हमने, चैप्टर का उसका नाम वगैरह सब समझा रखे। देखो आप इसमें देखोगे आप तो आपको चित्र सारे चित्र मिल जाएंगे। एक मिनट, श्वसन के नीचे श्वसन का चित्र मिल जाएगा, देखो ये, और ये इसका ये चित्र मिल जाएंगे आपको सारे, हृदय के चित्र मिल जाएगा आपको। और अपने इसकी परिभाषा देख लोगे आप, ये अपने जो मानव में उत्सर्जन तंत्र है उसका चित्र मिल जाएगा आपको। लगभग लगभग हमने सब चित्रों का इनका समावेश किया है। आपको पढ़ पढ़ोगे तो ये इसका जो अपने तंत्रिका कोशिका का चित्र इसमें समावेश किया है, वो अपने प्रतिवर्त चाप होता है उसको भी हमने इसमें समावेश किया है।
अपने मस्तिष्क है, मानव मस्तिष्क है ये, ये आप पढ़ोगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। आप जब पढ़ोगे ना तब आपको पता चलेगा कि हाँ वास्तव में नोट्स में कितनी क्वालिटी थी और कितने अच्छे नोट्स थे अपने। लगभग लगभग मैंने सारा इसमें समावेश कर दिया है। पुष्प में जो अनुदैर्ध्य काट है, पुष्प में जनन है, मानव में जनन, नर जनन तंत्र, मादा जनन तंत्र, सब चित्र इसमें मैंने आपको बहुत क्वालिटी के साथ में, जैसे ये अपने प्ले एरिया में ये क्वालिटी भी जो पीडीएफ पूरी खुली नहीं है इसलिए ऐसे आ रही है, बाकी बहुत शानदार नोट्स है ये। ये अपने बायो के नोट्स है ये। अभी मैं आपको पढ़ के नहीं बता सकता क्योंकि वीडियो बहुत लंबा बन जाएगा। ये मेंडल के जो नियम थे वो मेंडल के नियम के ये बना रखे, ये आपको समझा रखा भाई, आप पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा, ज़्यादा सोचने वाली बात ही नहीं है इसमें तो। फिर लास्ट का बता देता हूँ मैं, लास्ट में जो है आपके वो ये ओजोन पर वाले, देखो ये चित्र, मतलब इसमें ये चित्र देखकर बहुत अट्रैक्टिव लग रहे हैं लोगों को यार कि इतना चित्र से समझाए तो आपको किताब उठाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी इसमें। ये जो अपना चैप्टर है वो लास्ट वाला, ये अपने घरेलू विद्युत परिपथ वाला है, ये अपने चुम्बक वाले नियम है। अब साथियों सब बात हो गई, लेकिन इन नोट्स को आप प्राप्त कैसे करोगे उसके बारे में बात करते हैं। अब अब तक तो जो हमने देख लिया कि कक्षा 10 के जो ncert के नोट्स जो है ना कंप्लीट है, कंप्लीट रूप से तैयार है, बहुत सरल लैंग्वेज है। सबसे चीज़ सरल चीज़ लगी इसमें सर लैंग्वेज सरल है। और क्या है इसमें कि हमने इनको ज्ञान व्यापक बनाया आपका, कि व्याप आपका ज्ञान क्या हो, व्यापक हो। अब इसको प्राप्त कैसे करोगे आप, तो इसके लिए साथियों आपको क्या करना पड़ेगा, ये नोट्स की जो पीडीएफ आपको लेने के लिए नाम मात्र का आपको शुल्क देना पड़ेगा। और आपको जो व्हाट्सअप है ना, ये व्हाट्सअप नंबर बता रहा हूँ मैं आपको, इन पर आपको मैसेज करना पड़ेगा। आप फ़ोन वोन कोई नहीं करेगा, केवल आप नम, ये नंबर जो है ना, ये नंबर है अपने पास आठ सौ छप्पन चौवालीस एक सौ तिरसठ, यानी कि eight zero zero five six four four one three one six three. इन पर आप मैसेज करोगे ना, इन पर आप मैसेज करते करोगे तो वहाँ पर आपको पूरा प्रोसेस बता दिया जाएगा कि आप पेमेंट कैसे करोगे। वहाँ पर आपको क्यू आर भेज दिया जाएगा, वहाँ पर आप क्यू आर क्यू आर स्कैन करोगे और वहाँ से आपको ये पीडीएफ मिलेगी। और नाम मात्र का शुल्क, कोई बहुत बड़ा शुल्क नहीं रखा हमने, विद्यार्थियों को हित में ध्यान, हित को ध्यान में रखते हुए हमने क्या इन नोट्स को हम देने के लिए रखा है ये प्रावधान। धन्यवाद साथियों। और भी कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट करें या व्हाट्सएप पर मैसेज करें, हम आपकी समस्या का समाधान करेंगे।